लोग सभा चुनाओं के तीसरे चरण के लिए 14 राज्जियों और केंद्र शासित प्रदेशों के 115 सीटों पर नामांगन का काम पूरा हो गया है तीसरे चरण के लिए आज नामांगन पत्रों की जाँच होगी नामवापसी के आखरी तारीक 8 अप्रेल है इस चरण में गुजरात के 26, किरल की 20, महराष्ट और करनाटक के 14-14 सीटों पर उत्तरप्रदेश की 10 सीटों पर वोटिंग होनी है साथ ही 36 गड़ की 7 सीटे, ओडिशा की 6, पश्चिम बंगाल और बिहार की 5-5, असम की 4 सीटों पर भी मददान है इसके अलावा, गोवा की दो, जबकि जम्मू कश्मीर, दादर नागर हवेली और दमन दीव की एक-एक सीट पर भी मददान होगा इस दौर में कई दिगज उमीदवार चुनाओ मैदान में हैं, जिन दिगज उमीदवारों पर सबकी नजरे हैं और में गांधी नगर लोग सबा सीट से बीजीपे अद्धक्ष अमिच शा, वायनार सीट से कॉंग्रस अद्धक्ष राहूल गांधी, उडिशा के पूरी लोग सबा सीट से संबित पात्रा, उत्तर प्रदेश के रामपूर से जय प्रदा, पश्चि मंगाल की जंगे पू लोग सबा सीट से बीचीत मुखर जी, मैनपूरी लोग सबा सीट से समाजवादी पार्टी के मुलायम सिंग यादव और पीली भीट से वरुन गांधी का नाम शामिल है उडिशा विदान सबा के तीसरे चरण की 42 सीटों के लिए भी नामानकन का काम पूरा हो गया और आज नामानकन पत्रों की जाँच होगी उडिशा में लोग सबा के साथ ही विदान सबा चुनाओं भी चार चरणों में होंगे तीसरे चरण के लिए नामानकन का काम पूरा होने के साथ ही चुनाओ प्रचार तेज हो गया है लोगसभा चुनाओ के पहले चरण के मददान के लिए महज एक हफ़ता शेश बचा है सभी पार्टियों ने चुनाओ प्रचार में पूरी ताकत जोक रखी है जनता से सीधे संपर के साथ ही स्टार प्रचार को को लेकर भी पार्टियां अपने अपने तरीके से प्रचार अभ्यान में जुटी है प्रधान मंत्री लोगसभा चुनाओ के प्रचार रण में आज धुआधार प्रचार करते नज़र आएंगे प्रधान मंतरी नरिंद्र मोधी आज उत्तरदेश और उत्तराखन में पार्टी के लिए चुनाव परचार करेंगे उत्तरदेश के अम्रोहा और सहरनपुर में भी चुनावी सभाओं को संबोधत करने का उनका कारिक्रम है उत्तरदेश के मुख्य मंतरी योग्या दितनाथ सहरनपुर रैली में मौझूद रहेंगे साथी नौईडा से बीजेपी के उम्मीदवार और केंद्रे मंतरी महेश शर्मा घाजियाबाद से उम्मीदवार वीके सिंग और सहरनपुर से राघव्लखन पाल भी मौझूद रहेंगे सहरनपुर में भीजेपी ने राघव्ल लखन पाल और अम्रोहा में कवर सिंग तवर को उम्मीदवार बनाया है इसके बाद प्रधान मंत्री उत्राखन के देहरादून में पार्टी के लिए प्रचार करेंगे उत्राखन के सभी पांस सीटों पर 11 अपरेल को पहले चरण में मतदान होगा उत्तप्रदेश के सहरनपुर में 11 अपरेल को और अम्रोहा में 18 अपरेल को दूसरे चरण में मतदान होगा प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बार फिर कॉंग्रिस के घोशना पत्र पर निशाना साधा है उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस के घोशना पत्र में सेना का मनुबल तोड़ने की बात कही गई है प्रधार्मन्त्री नरेंद्र मोदी ने एक निजी नीज चानल से बाचीत की दौरान ये बात कही देश के जो अप पोलिटिकल लोग है इंटलیکशूट्स हैं,DINGोमिस्स हैं, बिडिया के लोग हैं उन सबने कॉंग्रेस के ट्रेक रेकर्ड को एक बार देश के सामें रखना चाहिए और उस ट्रेक रेकर्ड को देखने के बात ताहिक करना चाहिए देशेट में एसी बाप करें देश की सेना को इतना जलील करें, बलातकार की आरोप ली बातें करें, यह शुभा देता है क्या, इस देश को गर्व है, और सवाल मोधी सरकार का नहीं है, इतने सालों का, आजादी के बात का मैं करता का हूँ, पीसकिपिंग फोर्स, युनिट इननेशन का, आज दुनिया मे सबसे अधिक पार्टिसिपेशन है, भारत के स्विकिरिटी फोर्स इसका है, इतने मंत्री और बीजेपी नेता अरुन जेटली ने एक बार फेर कॉंग्रस के घोशना पत्र को लेकर हमला बोला है, अरुन जेटली ने ब्लॉग लिखा है कि नहरु गांधी परिवार की परं इसमें मीडिया में एक अधिकार को रोकने और प्रेस के आज़ादी पर लगाम लगाने के लिए कानून बनाने की बात करता है, इसमें कहा गया है कि वेबसाइट, टीवी, चैनल और समचार पत्र के एक साथ स्वामित्व को प्रतिबंधित किया जाएगा, अरुन जेटली इसमें ने कहा कि कॉंग्रेस के घोशना पत्र में जो सजहाव दिये गए हैं, वो एक और मीडिया की आज़जादी को सीमित करेगा, वो ये दूसरे तरफ आतकवादियों और अलगावादियों को नई सुविधा मोहया कराएगा लोगसभा चुनाओ के लिए चुनावी सरगर्वी आपने चरम पर हैं और प्रचार के लिए अब कुछी दिन बचे हैं, सभी पार्टियों के नेता चुनाओ प्रचार में जुटे हैं, वीजेपेदक्ष अमिच्षा आज अनुनाचर प्रदेश, मनिपूर और असम में रा राली करेंगे, इसके बाद बिजेपेदक्ष असम मिराली को संभोधित करेंगे आज महाराश्टर में परचार करते नजर आएंगे रहुल गांधी पूरे में भारते विध्या पीट कैमपस में चात्रु के साथ समबाद करेंगे साथ ही कोंगरिस अध्यक्ष चंद्रपुर और वर्धा में रैलियों को सम्बोदेद करेंगे कॉंग्रिस महासाचेव प्रियांका गांधिया जुत्त्य प्रुदेश के घाजियाबाद में रोडश्यो करेंगी ब्यस्पी प्रमुक मायवती आज नाकुर में जन सभा करेंगी ब्यस्पी महाराश्चेव में ये समाजवादी पार्टी के साथ गडवन्धन करके लोगसभा चुनाव लड़ रही है इसके लावा टीमसी प्रमुक और पश्चिब मंगाल की मुख्यवंद्री ममता बैनर जी आज असम में चुनाव प्रचार करेंगी वो राज्य में पार्टी के लोगसभा उम्मीद्वारों के लिए धुबरी में एक रैली को संबोधित करेंगी ट्यमसी असम में लोगसभा की नौ सीटो पर चुनाव लड़ रही है बीजे पेदक्ष अमिच्छा ने कल आंधर प्रदेश के गुंटूर में एक चुनावी जिनसभा को संबोधित किया अमिच्छा ने कहा कि मोधी सरकार ने पांच साल में देश भर में विकास कारे किये इस पांस साल के अंदर देश आरे काम किये आंधर प्रदेश का विकास करने के लिए देश आरे काम किये और दूसरी और देश की सुरक्षा के लिए भी आतंक वादियों को मजबूत मूत तोर जवाब देने का काम भार्तिय जन्ता पाइटी की लरेंद्र बोधी सरकार ने किया इसके लावा बीजेपे दक्षामिच्छा ने विशाका पटना में रोच्षो भी किया रोच्षो में सैक्डो बीजेपे कारे करता मौजूद थे लोगों ने उन पर फूल बरसा कर उनका स्वागत किया कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांदी ने कल केरल के वाइनार सीट से नामान कन दाखिल किया राहूल गांदी इस बार अमेठी के साथ साथ वाइनार से भी चुनावी मैदान में है इस मौके पर पार्टी के कई और वरिश्ट नेता मौजूद रहे राहूल गांदी ने नामान कन दाखिल करने के बाद रूट शो भी किया इसके बाद राहूल गांदी महाराष्ट पहुंचे और नागपूर में चुनावी रैले को संबोधित किया राहूल गांदी ने कहा कि अगर उनकी पार्टी सत्ता में आती है तो श्रमिकों के लिए नियूनितम आयसोनिश्चित करेगी साथी कहा कि विशेशग्यों से विचार में मर्श करने के बाद चुनाव गोश्चना पत्र में नियूनितम आय योजना का वादा किया गया है कि अग्या पहतर हजार रुपे मैं सक्चाई वोलता हूं मैं आपके साथ लंबा लंबा रिष्टा बनाना चाहता हूं कॉंगर्स ने लोग सबचुनाओं के लिए एक और लिस्ट जारी कर दी है से मध्यप्रदेश के कई उम्मीद्वारों के नाम है खासबत ये है कि मध्यप्रदेश के चिंद्वारा से कॉंग्रस ने मुख्यमंतरी की नंखुल। अभी तक चिंद्वारा से सांसत थे क्मलना चिंद्वारा से विधान सभा का चुनाओं लड़ेiénगे नकुलनाद के अलावा अर्जुन सिंग के बेटे अजे सिंग को भी सीधी टिकेट से टिकेट मिला है खर्णवा से पूर प्रदेश अद्देक्षा और विधान सभा चुनाओं में शिवराज के मुकाबले उतरने वाले अरुन यादव को टिकेट दिया गया है समाजवादी पार्टी से हाल ही में रिष्टा तोड़ने वाले निशाद पार्टी उत्तरप्रदेश में एंडिये के साथ आ गई है उत्तरप्रदेश में रिषाद पार्टी का बीजेपी से गड़ बंदन हो गया है गुरकपुर से सांसद प्रवीर ने शाद BJP में शामिल हो गए वही तेलंगाना से कॉंग्रेस के पूर्व सांसद आनन्द भासकर रापोलू भी कल BJP में शामिल हो गए रापोलू ने केंद्रे स्वासा मंत्री जेपी नड़ा की मौझूदगी में वो पार्टी में शामिल हुए वहीं राजस्तान में बीजेपी और राश्ट्रे लोगतांत्रिक पार्टी के साथ भी बीजेपी का गड़ बंधन हो गया है पश्य मंगाल की मुख्य मंत्री मम्तावानरजी ने केंद्र सरकार पर हमला बोला है उन्होंने राश्ट्रे नागरिक रजिस्टर एनर्सी की जोड़दार आलो चुना की और कहा कि वो बंगाल में एनर्सी की अनुमती कभी नहीं देंगी प्रिधान मंत्री पर दाना शाही रवया अपनाने का रोक लगाया उन्होंने कहा कि पिछले चुनाओं में बीजेपी ने जो वादे किये थे उन्हें पूरा नहीं किया गया ममता बैनर्जी ने कहा कि बंगाल सरकान ने बंगलादेश के साथ इनक्लेव हस्तान अंतरण के मुद्दे को खल किया है उद्वार को प्रिधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बंगाल में रैली करके ममता बैनर्जी को राज्य के विकास में स्पीड ब्रेकर बताया था चुनावायों ने बताया कि पहले और दूसरे चरण के 188 लोग सभा सीटों के लिए कुल 3954 उमीदवार मैदान में हैं जिसमें से महिला उमीदवारों की संख्या 216 है चुनावायों के मताबिक अब तक 1618 करोड रुपे की शराब और कई वस्तुएं आचार सहिता के उलंगन के मामले में जब्द की जा चुकी है चुनावायों के मताबिक इन चुनाव में लगबग 18 लाग सर्विस मतदाताओं के लिए ये पोस्टिल बैरिट की सुविदा चुनावायों आयोग ने महुया कराई है आयोग ने ये भी साफ किया कि तिलंगाना की निजामाबाद लोग सबसीट पर 185 उम्मीदवारों के खड़े होने की सूरत में भी EVM से चुनाव संपन्न कराया जाएंगे आयोग के मताबिक वहां 12 EVM मशीनों का अस्तमाल होगा के चुनाव का नोटिफिकेशन जारी होने के 10 दिन पहले भी आयोग मतदाता सूची में नामदर्ज करवा सकते हैं As a first phase we are giving the information about what all MCC violation cases have been taken by the ECI at ECI level from 10th of March and continuously now you would be seeing the update being made available to you and it is not only an information you will be able to download what is the complaint if any notice is issued the notice copy also you would be able to download from there and if it is decided finally what is the final decision copy also you would be able to see और अब बाच्चनाव स्पेशल की बिहार के पटना की दोनों लोगसभा सीटों पार एंडियो और महागण बंदन के बीच कड़ा मुकाबला है लेकिन हाँ RGD को पार्टे के भीतर की गुडबाजी का सामना करना पढ़ रहा है उमिदारों की नामों को लेकर भी कारे करताओं में अस है जुता है बिहार की राजधानी पटना में लोगसभा की दो सीटे हैं पटना साहिब और पाटली पुत्र पटना साहिब शेहरी सीट है इसमें 6 विधान सभा सीटे आती है खरीब 21 लाख मद्दाताओं में OBC और कायस्थ वोटर की बड़ी आबादी है बीजेपी ने इस बार यहां से शत्रुगन सिनहा का टिकेट काट कर रवशंकर प्रसाद को मैदान में उता रहा है वही माना जा रहा है कि शत्रुगन सिनहा कॉंग्रेस में शामिल होकर यहां से महागडबंदन के उम्मीदवार हो सकते है रवशंकर प्रसाद पिछले कई सालों से पटना में सक्रिय है किसी भी कीमत पर सत्रुगन सिनहा को एक कमजोर उमिदवार नहीं माना जाना चाहिए जो बीजेपी के कटर समर्थक हैं जिनकी संख्या पटना सहर में काफी है पटना में भाजपा का बड़ा मजबूत संगट है इसका उनको घाटा होगा चुकि वह जो कटर समर्थक हैं वो इनको वोट नहीं करें दूसरी तरफ पिछले बर्गों में खासतोर से सरकार विरोधी, केंदर सरकार विरोधी ये भावना है और ये भावना उनके पक्ष में काम करेगी दूसरी सीट पाटली पुत्र पर भी हाई प्रोफाइल मुकाबला है यहां से केंदरी मंतरी और बीजेपी की उम्मीदवार राम करपाल यादव मैदान में है उनका मुकाबला आरजेडी के अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव की बेटी मीशा भारती से है पाटली पुत्र में च्छै विधान सभा सीट शामिल है इसमें पटना शहर से सटे इलाके आते हैं जिसमें 17 लाक वोटरों में बड़ी आबादी यादवों की है पटना में IIT, AIMS, ESI हॉस्पिटल समेथ कई विकास कारियों का फाइदा बीजेपी को मिल सकता है उनका लाब भी उनको मिलेगा फिर भी पिछले चुनाओं के मुकाबले में मिसा भारती के स्थिती ज़्यादा अलुक हुए मिसा भारती को CPI ML के महा कटबंदन में शामिल होने का फाइदा मिल सकता है आरजेडी ने तालमेल में CPI ML को आरा सीट दी है अखिले सुमन, राजे सभाटी वी बीजेपी के उत्राखंड प्रभारी और केंद्री मंत्री धावर्चन गैलोट ने केंद्र में एक बार फेर नरींद्र मोदी की सरकार बनने का दावा किया है उन्होंने का कि पिछले पांस साल में समाज की हर वर्ग के लिए विकास के काम किये गए है राज्य सभाटी वी से खास बाचीत में उत्राखंड के बीजेपी प्रभारी थावर्चन गैलोट ने राज्य में फिर से पांचों सीटे जीतने का दावा भी किया सर आप घूम रहे हैं क्या-क्या मुख्य मुद्दे हैं जो उत्राखंड में आपको दिखाई दे रहे हैं देखो उत्राखंड में नरेंदर मोदी जी की सरकार बनने के बाद और यहां त्रिवेंदर सिंग जी रावत की सरकार बनने के बाद तेज गती से चहुमु की विकास हुआ है देश के साथ साथ उत्राखण ने भी विकास की गती को आगे बढ़ाने में सफलता प्रात की है सारे देश का माहूल नरेंद्र मोदी जी को फिर से प्रधान मंतरी बनाने के पक्ष में है उत्राखण में भी वेसा ही वातावरण है पांचों लोगसभाक्शेत्र उत्राखण की भारति JANTा पार्टी जीतेगी सेनिकों और पूर्वसेनिकों और उनके परिवारों के लिए नरेंद्र मोदीजी ने एतिहासी कारीयोजना बना करके सफलता प्रात्त की है विशेशकर one rank, one pension और उसका लाव 90% से अधिक सेनिक परिवारों को मिल रहा है इसके कारण सेना भारती जंता पार्टी के अनुकूल दिखाई दे रही है सेना के परिवार के लोग भी बारती जंता पार्टी के अनुकूल दिखाई दे रहे है ये हैं थावर्चन्द के हलोजी जिनका कहना है कि देश में जिस तरीका का माहौल बना है वो बीजेपी के पक्ष में है हरदवार से कैमेरामेन प्रशांतों के साथ रवन सिंग शोरान राज्य सभाटी में